नमस्कार, मैं जैपुर से अनीता सिंग हूँ, कविता जब बोलती है शिर्षक के अंतरगत, मैं अपनी कुछ कविताइं पेश कर रही हूँ, मेरी नजर में कविता मेरी जिन्दगी है, जो मीठे मीठे रस घोलती है, मैं अपनी पहली कविताइं पेश कर रही हूँ, मैं अकेली तनहा कहा हूँ, मैं जब भी अकेली होती, अपने मन से धेड सारी बाते करती, मेरा मन ही मेरा संगी साथी है, कभी ही छोटी सी बच्ची का रूप धारन कर लेती, जो खूँ नठखट शरारती है, एक तितली बन कर सुन्दर सुन्दर फूलों पर मन राती, इधर उधर उड़ती, एक पक्षी बन जाती, ना कोई सीमा ना कोई बंधन हो, खुले आकाश में उड़ती, मन में इंद्र धनोशी सपने सजाती, उनके ताने बाने बुनती, उन्हें साकार होते देखती, मैं अकेली तनहा कहां हूँ, मैं एक अपनी और कविता पेश कर रही हूँ, जिसका शिर्षक है सफर, जीवन का सफर, जन से लेकर आखरी सांस तक चलता रहता, इस मीच कितने ही लोग इस सफर में हमें मिलते, कुछ जाने पहचाने, कुछ अपने, कुछ लोग ऐसे मिलते, जिन से रिष्टे गहरे होते, कुछ लोग केवल धूप छाओं की तरह आते, लेकिन शीतल हवाओं जर्णों जैसा एहसास कराती, अमिट छाप छोड़ जाते, जो जीवन भर भुलाए नहीं भूलती, अपने भी शायद वह सुकून नहीं दे पाते, जो अंजान लोग अपने बन कर दे जाते, जन्म से लेकर वृत्यू तक सफर चलता रहता, मैं अपनी एक और कविता पेश कर रही हूँ, शीर्शक है ख्वाब, ख्वाबों का सिलसिला चलता रहता है, खूब सूरत ख्वाब, आसमानों की सैर कराते, राहू में काटे बिछे हूँ तो ख्वाबों के जरिये लगता, मानों सुन्दर फूलों का गलीचा बिछा है, अंधेरी रात के बाद सुबह का उजाला अपने ख्वाबों को पूरा करने की प्रेणा देता, सुबह की शुरुवात अपनी आखों में सुनहरे ख्वाब लेकर करते, ख्वाबों का सिलसिला चलता रहता, धन्यवाल,